Friends welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। और आज हम लोग जिस शेयर के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो है एक्साइड इंडस्ट्री का। और एक्साइड इंडस्ट्री का शेयर जो है लगातार न्यूज़ में बना हुआ है और वो न्यूज़ क्या है और आज का न्यूज़ क्या है वो हम डिस्कस करेंगे। तो before going to discuss all this things मैं चाहता हूँ कि जो लोग नए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दें। और मैं बता दूं दोस्तों कि पिछले एक सप्ताह से जो मैंने शेयर बनाए हैं, शेयर के बारे में आपसे डिस्कशन किया है, प्लीज़ उसको एक बार रिव्यू कर ले। जो लोग नए हैं, नए व्यूअर हैं, वो एक बार देखें कि मैंने एक सप्ताह में जितने शेयर बनाए हैं उसके रिटर्न आपको क्या मिले हैं। क्या आप, मैं एग्जांपल बता दूं, आप सिक्योर क्लाउड का एट के माइल्स का आप देख लीजिए, 110 से वो शेयर जो है 180 तक पहुंच गया मात्र छः दिनों के छः से छः से सात ट्रेडिंग सेशन में। आप वहीं बात करें सिटी यूनियन ट्रांसपोर्ट फाइनेंस का, तो वो शेयर जो है 1900 से आज 2400 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। आप बता दें कि रिलायंस का, तो रिलायंस ने मैंने बहुत पहले जब वो 2000 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था तभी मैंने बोला था कि सितंबर, अगस्त और सितंबर में अच्छा खासा इसमें जंप आएगा। और देखिए आज चार परसेंट के ऊपर रिलायंस चल रहा है। तो दिग्गज से लेके medium, mid cap, small cap सारे शेयर जो है मैंने जो के पी I T से ले के पी I T हो गया, नेल्को देखिए सर्किट पे सर्किट मैंने तीन सौ, साढ़े तीन सौ के लेवल पे बताए थे, आज पाँच सौ के ऊपर चल रहा है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों आपको मिल जाएंगी यदि आप सब्सक्राइब कर लेंगे। और सब्सक्राइब करने के बाद मैं केवल चार से पाँच शेयर डाल पाता हूँ और वो भी क्वालिटी वाले शेयर डालता हूँ, जिसमें आपको उस चार पाँच शेयर में आप एक बार स्टडी करके एक पोर्टफोलियो बना के आप पांच शेयर को एक पोर्टफोलियो बना के पाँच पाँच हज़ार रुपया भी डालें तो अच्छा खासा जो है रिटर्न आपको मिलता है। ये सारी चीज़ें जो है सीखने की चीज़ें हैं दोस्तों, तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। चलिए डिस्कस करते हैं पहले चार्ट को, फिर न्यूज़ पे आते हैं और उसका क्या इफेक्ट होगा share price पे एक्साइड इंडस्ट्री के, वो भी हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। मैं बताऊंगा क्या करना है आपको। तो सबसे पहले चार्ट पे देख के मैं बता रहा हूँ चार्ट पे आपको क्या करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे यदि हम पुराना चार्ट देखते हैं, ये देखिए ये लेवल है दो सत्रह का, जनवरी सत्रह का, और सत्रह से लेके इसने जो एक हाई लगाया था आपका, देखिए यहाँ से एक हाई लगाया था दोस्तों ये दो सौ पचास रुपये का। तो ये लेवल था आपका एक सौ तिरानवे से दो सौ पचास रुपये। तो यहाँ पे एक सौ तिरानवे का जो लेवल था वो क्या कर रहा था, एज अ सपोर्ट काम कर रहा था दो हज़ार सत्रह में। बट सत्रह के देखिए यहीं से जो है एक बार सपोर्ट लिया, दो बार सपोर्ट लिया, तीन बार सपोर्ट लिया और थर्ड टाइम जो है इसने जो है अच्छा खासा बाउंस दिखाया मई अठारह में, और यहाँ पे जो है दो सौ उनहत्तर सत्तर रुपये का पे पहुंचा और यहाँ पे फिर सपोर्ट लेना से, और सपोर्ट देखिए कहाँ पे बनता है, जो इसका हाई था मतलब दो सौ पचास रुपये के, वहीं पे फिर एक, एक सपोर्ट लेके दोस्तों यहाँ से ये ऊपर जाता है। और इसकी कहानी समझिए, फिर ये एक हाई लगाता है तीन सौ के आसपास का, वहाँ से फिर डिग्रेड होता है और हमारा यहाँ पे एक जो लेवल है यहाँ पर देखिए तो यहाँ पे एक सपोर्ट लेता है एक बार 241 के लेवल पर एक दो तीन, और जब 241 तोड़ता है दोस्तों तो वहाँ से अच्छा खासा जो है फिर उसी लेवल पर आता है एक सौ छियानवे पे। अब मैं बार बार एक सौ छियानवे को क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, देखिए ये तीसरी बार है, यहाँ से एक दो तीन फिर चार, मैं इस और एक बार देखिए यहाँ पाँच, पांचवी बार इसने तोड़ा है तो फिर इसने जो है एक सौ छाछठ के लेवल दिखाए हैं और एक सौ छाछठ से फिर इसको जो है एज आ रेजिस्टेंस लिया है, क्योंकि काफ़ी टाइम ये सपोर्ट का काम कर रहा था, एज आ रेजिस्टेंस का काम करना शुरू कर दिया है। फिर जो है कोविड के समय जो है इसने जो है एक सौ सत्ताईस रुपये, एक सौ बीस रुपये, पच्चीस रुपये के आसपास का इसने लो लगाया था और फिर वहाँ से ये शेयर काफ़ी बहुत दिनों से इसी ट्रेंड में, यहाँ तो अप ट्रेंड में था और फिर जाके आपको बता दूँ उसी एक सौ छियानवे के आसपास ये रेजिस्टेंस ले रहा है और लेने के बाद जो है नीचे आया है, एक सौ बहत्तर पे आया था और एक सौ बहत्तर पे सपोर्ट क्यों लिया था, देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम कर रहा था तो यहाँ पे एक सौ बहत्तर का सपोर्ट लिया इसने और फिर जो है लगभग एक सौ फिर निन्यानवे के आसपास इसने जो है क्या किया, रेजिस्टेंस लिया। और आज के डेट में बात करें तो यहीं पे आके इस लेवल पे मतलब दो सौ सात रुपये का यहाँ पर रेजिस्टेंस बना है और 207 यदि निकलता है दोस्तों तो ही हम यहाँ पर मान सकते हैं कि इसको 214 यदि ये लेवल निकल जाता है दोस्तों 214 का, तो फिर आपको इसमें अच्छे खासे 234 का, फिर नेक्स्ट आपका टारगेट होगा दो सौ इक्यावन का और आपका नेक्स्ट टारगेट होगा दो सौ चौहत्तर का और ये नेक्स्ट टारगेट होगा तीन सौ रुपये का। तो ये सारे टारगेट मैंने इसलिए बताया कि यदि आपने कुछ पैसे लगाए हैं, मान लीजिए बीस रुपये, बीस हज़ार रुपये लगाए, तो इस लेवल पे थोड़े थोड़े जो है आपका प्रॉफिट बुक कर लेने से क्या होता है कि आपने एक सौ सत्तर में खरीदा है तो उसकी प्राइस जो है लगभग आपके बीस, एक सौ बीस, एक सौ तीस पे आ जाए, ताकि आप लॉन्ग टर्म के लिए सुकून से इसको होल्ड कर सके, क्योंकि लॉन्ग टर्म का ये शेयर अब बन अब यहाँ से जो जो रैली स्टार्ट होगी वो अभी इसकी शुरुआत होगी और शुरुआत मान के चलिए आने वाले समय में अच्छा खासा इसमें गेन होने वाला है। अब बात कर लेते हैं न्यूज़ का दोस्तों। तो न्यूज़ में देखें तो यहाँ पर देखते हैं कि एक्साइड ने जो है अपना जो है हिस्सा जो है H D F C life insurance को बेच दिया है, तो हंड्रेड परसेंट हिस्सा बेच दिया है। और इसमें क्या है, एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस में H D F C insurance hundred percent हिस्सेदारी खरीदेगा और एच डी एफ सी लाइफ ने रेगुलेटरी फाइलिंग भी कर दी है और 6,690 करोड़ रुपया के आसपास ये डील हुई है। और इसके अधिग्रहण के जरिए जो है आपका H D F C life insurance sector में अपना कस्टमर बेस और मजबूत करने की योजना बनाएगा। तो जैसे इसमें H D F C life को फायदा हो ना हो, यहाँ पे जो है एक्साइड इंडस्ट्री को क्लियर कट बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। उसका क्या रीजन है दोस्तों, देखिए एक्साइड इंडस्ट्री का share price इसलिए भी नहीं बढ़ पा रहा था क्योंकि एक तो इंश्योरेंस बिजनेस और एक तो आपका बैटरी बिजनेस दोनों एक साथ रन कर रहा था और किसी भी कंपनी के लिए दो, दो बिजनेस डिफरेंट टाइप के बिजनेस जब डील करती है तो उस के एबिटा में जो है प्रॉब्लम आती है, क्योंकि कहीं एक फ़ायदा होता है कोई लॉस देता है। तो जैसे आपका फॉर एग्जांपल आप देख लीजिए, आपका एक शेयर है जो दो सौ रुपये पे चल रहा है, तो आपको पता होगा कि वो कौन सा शेयर है।
आईटीसी का। और आईटीसी का शेयर इसी वजह से देखिए वो आपका सिगरेट का भी बिजनेस है, सिगरेट बहुत प्रॉफिट देता है, एफएमसीजी का, होटल का है, तो वो सारे बिजनेस जो है उसके प्राइस को जो उसमें वैल्यू है वो अनलॉक नहीं हो पा रहा है, जब तक कि उसको अलग अलग ना किया जाए तब तक नहीं पता चले। तो यहाँ पे जब H D F C life insurance इसको खरीद लेगी तो इसमें देखिए वैल्यूएशन को क्या मिला है। यदि देखिए यहाँ देखिए एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस का जो वैल्यूएशन था वो अट्ठाईस रुपये से बत्तीस रुपये पर रहने का अनुमान लगाया गया था, लेकिन जो डील हो रही है वो सेवेंटी नाइन रुपये के वैल्यूएशन पर की गई है। तो ये बहुत ही अच्छा है और इससे जो है अच्छा खासा पैसा एक्साइड को मिलेगा और एक्साइड जो है इस पैसे से अच्छा खासा अपने कोर बिजनेस पे ध्यान दे पाएगा और एक बला उसकी सर से हटेगी और एक चीज़ पे जो है बैटरी सेगमेंट उस पे अच्छा खासा वो कंसंट्रेट कर सकता है बिजनेस पे और उसमें जो है अच्छा खासा ग्रोथ आगे आने वाले समय में है दोस्तों। जब आपका आपका लिथियम आयन बैटरी के लिए उसने अपना एक मैंने न्यूज़ जो बनाया था, मैंने कल की जो एक एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस की जो वीडियो बनाई थी उसको एक बार देख लीजिएगा। उसमें मैंने सारे न्यूज़ जो है एक दो महीने में जो भी आई है वो सारे मैंने बता दिए है उसमें और लेवल भी बताया है, तो वो देख लीजिएगा। इसको देखने के बाद मैं यही क्लियर करता हूँ, इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए, अच्छा खासा इसमें पैसा बन सकता है। मैंने लेवल बता दिए आपको चार्ट पे, तो वो सब देखने के बाद अपना डिसीजन लीजिए। और ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।